अगरी कल्चर थर्ड समेस्टर प्लांट ब्रीडिंग बेरी बेरी मोस्ट इंपोर्टेंट कुश्चन कुश्चन नमबर एक दी जी यू जीन किसमें बोने पंजीन का स्रोथ है तो इसमें आपसन नमबर डी सही है चावल कुश्चन नमबर दो आर्थिक उपज और बायलोजिकल उपज का आनपात है तो या हार्वेस्ट इंडेक्स आपसन नमबर बी प्लांट टाइप धाणा सबसे पहले किसने दी थी तो या जेनिंग ने दी थी जेनिंग ने चौदा का आपसन नमबर ए सही है कुश्चन नमबर नेश्ट पोधे में सूखे की पारिस्थिती में किस के इस्तर में उरध्धी होती है उप्रोक्त सभी इसका आपसन नमबर डी सही है उप्रोक्त सभी अपसन नमबर डी करेक्ट है उप्रोक्त सभी कुश्चन नमबर दो वर्टिकल और हरिजेंटल रेजिस्टेंस की धानड़ा दी थी वान यूम प्लांक ने वान यूम डर प्लांक ने कुश्चन नमबर नेश्ट फ्यूजिकल रेशेच की अवधारणा दी थी कुश्चन नमबर नेश्ट गेहु में ए जिनोम का स्रोथ है टिटिकम यूरे रट कुश्चन नमबर नेश्ट नाइगरावा ब्रेश्चा कमपे सिस्टर्स के संक्रण से उत्पन अफिडो फ्लाइड है 119 का आपसा नमबर सी हे ब्रेश का जन्सिया कुश्चन नमबर नेश्ट गेहु और राई के संकर से प्रथम इंटर जैनिक किसने उत्पन की थी तो यहाँ रिम्पू ने अठारा सो नब्बे में कुश्चन नमबर नेश्ट बी टीटी सम्मंधित है जो से संबंधित है बी टीटी संबंधित है कुश्चन नमबर नेश्ट त्रे गुड़ित सामन्निता होते हैं तो यहाँ इस्टेराइल होते हैं कुश्चन नमबर नेश्ट प्रथम मानुनिर्मित अनाज है तो यह टीटीकल है कुश्चन नमबर नेश्ट प्रथम मानुनिर्मित अनाज कुश्चन नमबर नेश्ट एक ही एक दसा जिसमें अंतराश्टी इस्पसीज संक्र से उत्पन यफवन ओजेस्टी एक फरटाइल होते हैं लेकिन यफ्टू संतित कमजोर और स्टाइल होती है क्या कहलाती है हाइबरिट ब्रेकडाउन कहलाती है कुश्चन नमबर नेश्ट संकर की जीवि संसंस्त उत्पन करने की योगिता कहलाती है संकर बंधता कहलाती है कुश्चन नमबर नेश्ट संकर ओज सब्द दिया था डेवन पोर्ट ने 1908 में दिया था संकर ओज सब्द दिया था तो या सल ने दिया था 1914 में संकरोज सब्ज दिया था सलने 1914 में अधिक्तम समानता किस में मिलती है तो या सिंगल क्रास में अधिक्तम समानता मिलती है कुश्चन नमबर नेश्ट डबल टाप क्राक कहलाता है तो इसका अप्सन नमबर ए सही है ए बी वी पी कुश्चन नमबर नेश्ट अंकरोज की प्राभाविता की आउधाड़ा सबसे पहले किस ने प्रस्तुत की थी तो डेवन पार्ट ने 1908 में प्रस्तुत की थी कुश्चन नमबर नेश्ट संकर ओच को इस्थिर करने के लिए कौन सी बिद्य काम आती है तो उपरोग सभी आफसन नमबर डी सही उपरोग सभी कुश्चन नमबर नेश्ट परपरागित जातियों में लगातार इनब्रीडिंग से प्राप्त सत्य प्रजन लाइन को कहते हैं इनब्रेड कहते हैं कुश्चन नमबर नेश्ट अलेगिक जनन से उत्पन एक पोधे की संतत कहलाती है क्लोन कहलाती है कुश्चन नमबर 134 एकल संग उमगज स्वापरागित पोधे की संतत कहलाती है प्योर लाइन कहलाती है Question number next प्योर लाइन थेवरी किसने प्रत्पादित की थी तो यहाँ जोहांसन ने प्रत्पादित की थी प्योर लाइन थेवरी Question number next जेनेटिक सब्द दिया था तो यहाँ बेट्सन ने दिया था जेनेटिक सब्द Question number next सह लगनता की एक घटना जिसमें सबसे पहले किसने देखा था बेट्सन वा एवं पूनेट ने देखा था Question number next एक जिन एक इंजाइम परिकलपना किसने दी थी Question number next Question number next जीन नियमिन की ओपेरान धाला किसने दी जेकप वा मोनाड ने Question number next डाक्टर हरविंद कुराना को 1960 में किस कार के लिए नोबिल किसकार प्रदान किया गया आनुएंसिकी कोड एवं डिने की मात्रा संसलेशन के लिए 140 का आप्सन नंबर सी सही है Question number next मिन्न में कौन साथ सेट कोशका में सही करम को दरसाता है अनुलेखान अनुआदन प्रोटीन संसलेशन आप्सन नंबर इसका A सही 141 का Question number 142 डबल क्रास इब्रिड की फार्मेंस निम्न से संयोग से ग्यात किरते हैं तो इसका आप्सन नंबर B सही है Question number 143 Single Cranches की संख्या किसकी बराबर होती है तो इन ब्रैकेट बंद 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 इन ब्रैकेट इन ब्रैकेट बंद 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 इ स्प्रिंग वाप बिंटर गेहुं के संक्र से उत्पन गेहुं की किस्म क्या कहलाती है वीरी कहलाती वेरी हाफसन नमबर डी सही है कुश्टन नमबर नेश्ट भूण पोस पर पर परागर के तुरंत प्रभाव को क्या कहते हैं तो इसे जीनिया कहते हैं कुश्टन नमबर नेश्ट युगुमक गुड़ सूत्र वाला पोधा क्या कहलाता है तो यहां आगुडित कहलाता है कुश्टन नमबर वन चास टू यान प्लस मान बराबर गुड़ सूत्र वाला पोधा क्या कहलाता है तो यहां किस्मो गेमी कहलाता है किसमो गयमी क्रिश्टो गयमी कहला था ये गलत किलिश क्रिश्टो गयमी कहला था question number next एक इस्तित जिसमें एक जीन दूसरे जीन के प्रभाव को छिपा लेता है जब वे दोनों एक ही गुर्शूतर पर इस्तित होते हैं कहलाता है question number next 2N-1-1 गुर्शूतर संग्ठनवाला वेक्तिकत कहलाता है तो यह double monosomic कहलाता है और यही खाली monosomic बुझे तो एह अटा देना बस 2N-1 तो यह खाली monosomic हो जाएगा question number next स्वाप रागन से सम्मंदित कौन सा कथं सही है यह 20 यूगमता को घटाता है यह 20 यूगमता को घटाता है question number C सही है टिटिकल है तो यह intergeneric है टिटिकल intergeneric है टिटिकल हम सम्मंदित कौनरीना मशूम इर गाएगा कि वस्पली लूगम STAR पाल काम भपनद टिट